IPL के 54 में मुंबई इंडियंस का सामना रोयल चलंजर्स बैंगलोर के साथ था शांदार मुकाबला हुआ बैंगलोर ने मुंबई के सामने 199 रनों का बड़ा लक्ष रखा था इस दोरान मुंबई ने लक्ष का पीछा भी शांदार तरीके से किया तो चलिए आप लोगों को बताते हैं किस मैच में मुंबई की शांदार जीत के 5 हीरो कौन से हैं किन 5 खिलारियों के दम पर मुंबई इंडियस ने रोयल चलंजर्स बैंगलोर के टीम को पस्त किया और किन 5 खिलारियों के दम पर मुंबई को ये जीत मिली सबसे पहले हीरो के तोर पर सूर्य कुमार यादव सूर्य कुमार यादव ने लक्षका पीछा करते वे जिस तूफानी अंदाज में बल्ले बाजी की उसकी खुब तारीफ हो रही है आईपेल 2023 में सूर्य कुमार यादव शुरुवाती मैचों के बाद जिस ले में नजर आ रहे है उसने मुंबई की जीत को एक अलग तरीके का अंदाम दे दिया है शांदार तरीके से सूर्य कुमार यादव बल्ले बाजी करते वे नजर आ रहे है आज भी एक तूफानी अंदाज में सूर्य कुमार यादव बल्ले बाजी की और शांदार तरीके से चोके छके लगा कर मुंबई इंडियन्स की जीत को सुनिश्चित कर रहा दूसरे हीरो के तौर पर आज नेहल वडेरा नेहल वडेरा भी शांदा सूर्य कुमार यादव का साथ दिया और एक बहतर पार्टनर्शिप करके इस मुंबई इंडियन्स के इस मुकाबले में शांदार तरीके से जीत की अहम भूमे का निभाई तो नेहल वडेरा भी इस जीत के एहम हीरो रहेंगे तीसरे हेरो के तोर पर जेसन बेरंडोब जोकि जिस वक्त शानदार तरीके से RCB खेल रही थी, उस वक्त जेसन बेरंडोब ने RCB के तीन बड़े विकेट हासिल किये, चार उवर में 36 रंदे कर बेरंडोब को तीन विकेट मिले, तो जेसन बेरंडोब भी मुंबई की जीत के तीसरे हीरो रहेंगे चोते हीरो के तोर पर इशान किसन जी हाँ आई पेल 2023 में इशान किसन का बल्ला थोड़ा खामोश था लेकिन आज जब बड़े लक्ष का पीछा करना था तो इशान किसन का बल्ला आज आग उगलता नजर आया रोई शर्मा के जल्द आउट होने के पाच्वे हीरो के तोर पर आज कही गैनबाजों ने शानदार पर दसन किया जैसे कि क्रिस γ्रिन दो और में 15 रंडिये एक विक्ट मिला क्रिस जोडन ने चार और मेर तारिस हन जरूर दिय लेकिन एक विकट उन्हों को भी मिला तो कह सकते हैं कि पांचवे हीरो के तोर पर आज कई गिनबाश शामिल थे लेकिन जिस अंदाज में शांदार तरीके से सूर्य कुमा यादव और नेहल वडेरा ने बल्लेबाजी की वो इस जीत के सबसे बड़े सूपर हीरो निकले और शांदार तरीके से मुंबाइ इंडियन्स को पोइंट होतर नजर आ रहा है आपका मुंबाइ इंडियन्स की जीत पर क्या कहना है और मुंबाइ की जीत का सबसे बड़ा हीरो आपको कौन नजर आया कमेंट करके जरूर बताएं